जब हम एक कॉइन को turntable पर रखते हैं और turntable मान लो किसी Angular velocity से या एंगुलर स्पीड से घूम रही है, तो कॉइन के ऊपर एक Force लगता है, वो Force क्या होता है? और ये जो कॉइन है अगर जस्ट स्लिप होगी, अगर ये कॉइन जो है जस्ट स्लिप होगी तो इसके ऊपर Force of Friction कितना होगा? अभी कमेंट करिए और इसी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम इस क्वेश्चन को देखेंगे। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है a coin placed on a rotating turntable just slip if it is placed at a distance of 16 centimetre from the center. एक कॉइन है जिसको प्लेस किया गया है रोटेटिंग turntable पर, just slip if it is placed at a distance of 16 centimetre. अगर इस कॉइन को 16 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर रखा गया है सेंटर से, तो ये क्या होगा? जस्ट स्लिप होगा। If the angular velocity of the turntable is doubled, अगर हम Angular velocity turntable की डबल कर देंगे, it will just slip at a distance of, ये जो कॉइन है कितनी डिस्टेंस पर स्लिप होगा? जस्ट स्लिप, ध्यान रखना, जस्ट स्लिप, स्लिप नहीं होगा, कंप्लीट स्लिप नहीं होगा, जस्ट स्लिप, स्लिप होने वाला होगा। अब आपको पहले तो ये समझना है कि भैया ये कॉइन और ये turntable की जो का जो पिक्चर है उसको समझना है। मान लो ये turntable है, ठीक है भाई, ऐसी turntable बना लेते हैं कुछ, चलो ठीक है। मान लो ये turntable और ये घूम रही है ऐसे, ठीक है। आप इसका साइड व्यू देख रहे हो, ध्यान रखना, जैसे आप टेबल का साइड व्यू देख रहे हो तो आपको ये इसकी मोटाई दिख रही है, ये ध्यान रखना है आपको, ये आपको मोटाई दिख रही है। ऊपर से देखोगे तो हो सकता है राउंड हो, ऊपर से देखोगे तो ये राउंड है, लेकिन आप इसका साइड व्यू देख रहे हो तो आपको साइड व्यू में कैसा दिखेगा? रेक्टेंगल, ठीक है। अब हम ये मान लेते हैं ये इसका मान लो सेंटर है, ये सेंटर है भाई। तो पहली सिचुएशन में क्या बोल रहा है, मान लो ये कॉइन यहां रखी है, ये कॉइन यहां रखी है और इस कॉइन की जो डिस्टेंस है सेंटर से कितनी है? 16 सेंटीमीटर। ये कितनी है? 16 सेंटीमीटर। अब, अब आपको ये समझना है कि ये कॉइन जो है यहां से जस्ट स्लिप होगा, यहां से जस्ट स्लिप होगा, तो इसको कैसे समझेंगे? देखो भाई, ये कॉइन का मान लो मास m है, इस कॉइन का जो मास है मान लो m है, तो इसका, इस कॉइन के ऊपर एक Force लग रहा होगा नीचे की तरफ, that is mg, जिसे हम वेट बोलते हैं, और इस टेबल के द्वारा इसके ऊपर एक नॉर्मल रिएक्शन भी लग रहा होगा, ये नॉर्मल रिएक्शन बना दिया। अब ये जो कॉइन है, अगर मैं इस कॉइन को रेफरेंस मानता हूं या इस कॉइन को ऑब्जर्वर मानता हूं, तो जब ये turntable घूमेगी किसी Angular velocity से, तो इस कॉइन के ऊपर एक Force लगेगा जिसको हम क्या बोलते हैं? Centrifugal force.
आप इसको सेंट्रीपिटल फोर्स से भी कर सकते हो और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से भी कर सकते हो। मैं यहां पर इसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स वाले व्यू से बताऊंगा। अगर यहां पर ये कॉइन के ऊपर एक ऑब्जर्वर बैठा है, मान लो तुम ही बैठ जाओ, तो तुम्हें कैसा महसूस होगा? तुम्हें पीछे की तरफ जो है फोर्स लगेगा। जैसे हम कार में बैठे होते हैं और कार जो है सर्कुलर मोशन में जाती है तो आप बाहर की तरफ गिरते हो, बिल्कुल ऐसे ही ये कॉइन भी बाहर की तरफ गिरेगी। जब ये कॉइन बाहर की तरफ गिरेगी तो यहां पर कौन-कौन सी चीजें होने वाली हैं वो समझना है। मान लो ये कॉइन बाहर की तरफ गिर-, गिरेगी तो इसके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। अगर इसका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बहुत ज्यादा होगा तो ये कॉइन बाहर की तरफ जाते जाते गिर जाएगी, है ना। अब लेकिन इसके ऊपर, इसके ऊपर एक Force of Friction भी लग रहा है, ये इसका Force of Friction हो गया। अब क्वेश्चन में यही बोला है, ये जस्ट स्लिप वाली कंडीशन है। कौन सी कंडीशन है? जस्ट स्लिप वाली। जस्ट स्लिप का मतलब है कि ये मूव नहीं होगा लेकिन ये मूव होने वाला है। That means इसके ऊपर जो Force of Friction और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक दूसरे को क्या कर रहे हैं? बैलेंस कर रहे हैं। Force of Friction और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या कर रहे हैं? बैलेंस कर रहे हैं। अब Force of Friction क्या है? Force of Friction आपने पढ़ा है mu into N that is equal to F G. अब म्यू इंटू एन, एन क्या होता है? एम जी के इक्वल होता है, और एफ जी किसके इक्वल होगा? Centrifugal force M omega square R के। क्या ये बात क्लियर है? अब ये बोल रहा है कि भैया अगर इस ओमेगा को डबल कर दिया जाए, क्वेश्चन में बोल रहा है अगर इस Angular velocity को डबल कर दिया जाए turntable की वेलोसिटी, ये ध्यान से समझना, जब ये coin turntable पर रखा है तो जिस Angular velocity, velocity से turntable घूम रही है उसी Angular velocity से ये कॉइन भी घूम रहा है, सिंपल सी बात है। तो अब ये जो इसकी वेलोसिटी है turntable की वो डबल कर दी, जब इसकी वेलोसिटी डबल करी तो इस कॉइन की वेलोसिटी भी क्या हो जाएगी? डबल हो जाएगी। जब ये डबल हो जाएगी तो हो सकता है ये कॉइन यहां से उठ करके इधर की तरफ खिसक जाए। तो मैं इसको यहां बना देता हूं, मान लो ये कॉइन यहां खिसक गया, ये सेकंड सिचुएशन है। फर्स्ट वाली सिचुएशन ये थी और ये हमारी सेकंड सिचुएशन है। तो सेकंड सिचुएशन में क्या-क्या चीजें आएंगी भाई? देखो ये वेट रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, वेट सेम है, मास सेम है, ये नॉर्मल रिएक्शन रहेगा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है भाई। और अब क्या-क्या आने वाला है, इसके ऊपर एक Force of Friction भी लगेगा यहां पर, ठीक, और एक क्या लगेगा? Centrifugal force, centrifugal force, centrifugal force. क्या ये बात क्लियर है? जब कॉइन सेकंड सिचुएशन में आ गया तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यहां लग रहा है, ये इसका Force of Friction, और यहां पर ये सारी चीजें आ गई। अब आप ध्यान से सोचो कि भैया जो Force of Friction है वो Force of Friction क्या है? म्यू एम जी। भाई म्यू क्या है? तो डिपेंड करेगा मटेरियल पर, यानी कि टेबल और कॉइन के मटेरियल पर, दोनों के कॉन्टेक्ट हो रहे हैं, उनका मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेगा। म्यू मास, मास कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट है, इसका मतलब ये वैल्यू आपकी क्या है? कांस्टेंट है।
ये वैल्यू आपकी क्या है, कांस्टेंट है। तो जो Force of Friction यहां होगा वही Force of Friction यहां पर होने वाला है। क्या ये बात क्लियर है? जो Force of Friction यहां होगा वही Force of Friction यहां पर होगा। तो दोनों सिचुएशन में Force of Friction क्या है, सेम। ये आपको समझना है। जब दोनों केस में Force of Friction सेम है तो हम दोनों केस के सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को इक्वेट कर सकते हैं। हम दोनों केस के सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को इक्वेट कर सकते हैं। इसका मतलब अब मैं सवाल करने वाला हूं, मान लो m ओमेगा वन का स्क्वायर और ये R one that is equal to m omega two का स्क्वायर और ये are to. क्या ये बात क्लियर है? मैंने क्या किया, इन दोनों के सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को इक्वेट कर दिया। अब यहां से देखोगे एम, एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, ये कर दिया हमने कैंसिल इसको। ओमेगा वन, ओमेगा वन कितना है, आ, ए, अच्छा ओमेगा वन मान लो ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा और ये आर वन कितना है सिक्सटीन, ये आ गया भाई sixteen, that is equal to omega two, omega two क्या डबल हो जाएगा यानी कि टू ओमेगा, टू ओमेगा का स्क्वायर और ये are to हमें निकालना है। तो यहां से आप इसको ओमेगा स्क्वायर को एक ओमेगा स्क्वायर को उड़ा दोगे तो ये सिक्सटीन इज इक्वल टू आ जाएगा फोर इंटू are to, तो ये चार चौक सोलह और ये आ गया are to आपका। That means four centimetre, that means ये कितने एंगल उस पर आया, फोर सेंटीमीटर पर आया। समझ में आया? तो ये फोर सेंटीमीटर पर आया। तो अब आप ये सोच रहे होगे कि भैया इसकी रेडियस तो क्या हो रही है कम, और मैंने डायग्राम बना दिया यहां। तो आपको ये समझना है जब इसकी एंगुलर, अ, क्या बोलते हैं, जब इसकी एंगुलर जो है एंगुलर स्पीड बढ़ गई तो ये कॉइन जो है ना बाहर की तरफ ना जा करके कहां जाएगा, ये अंदर की तरफ। कहां जाएगा ये, अंदर की तरफ। तो आपको ये समझना है ये अंदर की तरफ जाएगा। आपको यहां पर इस चीज से ये पता चला कि ये कॉइन कहां जाएगा, अंदर की तरफ। समझ में आ गया? तो सेकंड सिचुएशन मैंने बाहर बनाई है दिखाने के लिए, मैं जानबूझ के बनाई है ताकि आपके माइंड में अब ये ट्रिक करे कि जब हम इसकी एंगुलर स्पीड, Angular velocity बढ़ाएंगे तो ये कॉइन कहां जाएगा, अंदर की तरफ, बाहर की तरफ नहीं जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है, तो ये आ गया are to हमारा फोर सेंटीमीटर। जब are to four centimetre आ गया तो इसका मतलब ये कॉइन जो है अंदर की तरफ जाने वाला है जब इसका एंगुलर स्पीड आप बढ़ाओगे। ये मैंने जानबूझ के बनाया था, हो सकता है बहुत सारे लोग ये सोचते अरे यार ये बाहर की तरफ ही तो जाना चाहिए, जब इसकी ओमेगा बढ़ रही है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बढ़ रहा है, बट एक्चुअल में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो आपको यहां पर महसूस होगा, ठीक है, बट एक्चुअल में इसका सेंट्रीपिटल फोर्स बढ़ेगा। इसका क्या बढ़ेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स। जब इसका सेंट्रीपिटल फोर्स बढ़ेगा तो एक कॉइन जो है अंदर की तरफ जाएगा, मतलब टूवर्ड्स दी सेंटर जाएगा। आपको ये चीज समझनी है, ठीक है। इसीलिए इसकी जो, अ, जो सें-, जो रेडियस है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी कि फोर सेंटीमीटर हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूं आपको इस क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से समझ में आ गया। इस चीज को ध्यान रखना, डायग्राम मैंने यहाँ जानबूझ के बनाया था ताकि ये आपको पता चले कि भैया इसकी रेडियस बढ़ेगी नहीं, रेडियस क्या होगी, कम होगी।
ठीक, आपको ये अपने माइंड में फिट कर लेना है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया। अगर कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया तो भैया वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, अगर आपको फिजिक्स में कोई डाउट है तो इस, मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर सकते हो। ये टेलीग्राम का ग्रुप है physics by vijayacademy, और यहाँ पर आप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर एक चैनल भी है टेलीग्राम का ही, physics by vijayacademy के नाम से, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा फॉर लेटेस्ट अपडेट्स। वेबसाइट पर जाएंगे तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में।